देखे चीन बेहद परेशान है और अब अमारिका की टेंशन दो गुना यहाँ पर ज्यादा हो गई है क्योंकि एरान ने अपनी पूरी ड्रोन फोर्स यूद के लिए तैयार कर दी इरान अगले 24 घंटे में एक ऐसा खतरनाक जोरदार हमला कर सकता है जिसका सबसे बड़ा टारगेट इसरेल है लेकिन इस बीच इरान ने एक वीडियो भी जारी किया और इस वीडियो को जारी करके बाइडन को बहुत बड़ा सदमा दे दिया आए इसरे दियाए दूर ने दियाए दोज़ा है जोने भी दोज़ा टार उट में इस चलाशां कि आए आए वीडियो ये ड्रोन से धमाकूं का वीडियो ये तस्फीरें इरान को बहुत जोश दिलाती हैं और ये ही वज़ा है कि उसने अमेरिका को एक वीडियो दिखा कर ऐसा शौक दिया है जिसकी चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है ये है अमेरिका का सबसे खतरनाक डिस्ट्रॉयर जो पर्शियन गल्प से गुजर रहा है यानि फारस की खाड़े इसे एरान अपना इलाका मानता है लेकिन खबर ये नहीं चौकाने वाली बात ये है कि अमेरिका के इस डिस्ट्रॉयर का वीडियो जो रिकॉर्ड कर रहा है वो एरान का एक अटैक ड्रॉन है इस वीडियो में इरान के ड्रोन ने अमेरिका के इस जहाज को टागट पर लिया हुआ है और यही बात बाइडन को डराने लगी है इरान इस वक्त बहुत ज्यादा अक्रमक हो चुका है वो अमेरिका को बहुत कड़ा सबक सिखाना चाहता है इरान बार बार कह रहा है कि जर्णल कासिम सुलिमानी के हत्या का बदला अब तक पूरा नहीं हुआ है और अब उसने ड्रोन वाली पावर दिखाकर ये बहुत ही खतरनाक मेसेज अमेरिका तब पहुँचा दिया है इरान ने अपनी ड्रोन पावर दिखाने के लिए एक बड़ा युद्धव भ्यास किया है इस युद्धभ भ्यास में दोसों से ज्यादा ड्रोन लांच किये गए जो उसने खुद बनाए हैं जिन ड्रोन को इस युद्धभ भ्यास में शामिल किया गया उन में चामरूश, यासिर, सादिक, पेलिकन, कमान, यजनदान और मुहाजित ड्रोन है इन ड्रोन के जरिये एरान ने अमेरिका और इसराइल दोनों को बता दिया है कि छेडों गे तो छोड़ेंगे नहीं, पूरी तरह बरबाद कर देंगे इरान की ड्रोन टेकनॉलिजी बहुत आगे पहुँच चुकी है ये युक्रेन की युद्ध में रूस की मदद कर रही है तो यमन के अलावा सीरिया और अब लिबनान में हजबुला भी एरान की ड्रोन पावर का इस्तमाल कर रहे हैं लेकिन जब से अमेरिका की वार्शिप के उपर एरान की ड्रोन मंडराता हुआ दिखाया गया है बाइडर और उनके दोस्तों में गजब की दहशत पहल गई है क्योंकि सब बाइडर से सवाल कर रहे हैं कि इरान का अटैक ड्रोन उनके जंगी जहाज के उपर उड़ता रहा उसके बहुत करीब आ गया और उसे टागट पर भी ले लिया लेकिन अमेरिका की नौसेना को इसकी खबर तक नहीं हुई आखिर ऐसी ड्रोन पावर से अमेरिका कैसे निप्टेगा क्योंकि इरान ने ये ड्रोन जारी करके साबित कर दिया है कि उसकी ड्रोन पावर को अमेरिका को ही निप्टा सकती है किसी भी वार्शिप के लिए ये बहुत ही शर्मिंदगी ही नहीं बेज़ती वाली बात है कि दुश्मन का ड्रोन उसके उपर मंडराए और उसे खबर तक न हो अमेरिका का आरले पर्क जाहास दुनिया की सबसे बेहतर एर डिफेंस और मिजाइल डिफेंस हत्यारों से लेस है अमेरिका के पास ऐसे उनहत्तर जाहास हैं ये वार्शिप ऐसे रेडार से लेस हैं जो सैक्लो किलमेटर दूर से आसमानी टागेट को खत्म कर सकते हैं इसमें लगा एर डिफेंस सिस्टम भी दुनिया के किसी भी वार्शिप के एर डिफेंस से बेहतर माना जाता है और ज्यादा सटीक माना जाता है इसकी फायर पावर ऐसी है कि ये अकेला वार्शिप पूरी एरान की नेवी को खत्म कर सकता है लेकिन इसी जंगी जाहस के उपर अपना ड्रोन मंडराकर इरान ने अमेरिका का आत्म विश्वास किसी चीशे की तरह चकना चूर कर दिया है अब इरान के आसपास तैनात होने वाला अमेरिका का पूरा बेड़ा खत्रम हसूस कर रहा है इरान ने खुद को एक ड्रोन सुपर पावर के रूप में पेश कर दिया है और उसके टागेट पर इस वक्त दो देश पहला है अमेरिका और दूसरा है इसराई इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज्यादा एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागर तक जितना भी इलाका है यहां इरान का खासा दबदबा रहता है और यहां पर अक्सर आने वाले अमेरिका के समुद्री बेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चैताबनी दे रहा है इरान की ड्रोन एक्सिसाइज में हर दाव परक लिया गया है पहला ड्रोन है अबाबेल 3 जो रनवे से टेक आउफ करता है वो पूरे स्ट्रेट आफ हार्मूस पर नज़ा रखता है यह इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन निगहबान माना जाता है दूसरा ड्रोन है आरिश टू जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आउफ करता है वो नज़दी की पहाड पर दुश्मन के एक अड़े को टागेट करता है तीसरा ड्रोन यह है अबाबेल 2 जो एक नेवल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टागेट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहाज यह एक नेवल शिप की डमी है और इसी पर जाकर अबाबेल 2 बहुत ही सटीख हमला करता है इस तरहा इरान ने अपने तमाम हथियार आजमाने शुरू कर दिये है इरान की रणनीती शुरू से ही आक्रमक रही है ऐसे ट्रेलर रिलीज करके इरान बताता रहता है कि पर्श्मेशिया में उसको चैलेंज किया गया तो नतीज़ा बहुत बुरा होगा इरान के ड्रोन बहुत खतरनाक है ये पूरी दुनिया मान चुकी है युक्रेन में इरान के शाहिद 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है युक्रेन के बिजली घरों पर रूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले की और उनको इतना नुक्सान पहुँचाया कि 50 प्रतीशत युक्रेन अंधिरे में डूप गया और अब यही फायर पावर लेकर इरान खाड़ी देशों में बड़ी पावर बन चुका है सवाल है कि इतनी बड़ी ड्रोन पावर बन कर इरान क्या करना चाहता है इरान के आसपास अमेरिकी सेना के कई मिलिटरी बेस है और इन में कुल 40,000 से ज्यादा अमेरिकी सेनी तैनात है इरान की वार्निंग है कि अमेरिका खाड़ी देशों से अपना पूरिया बिस्तर समेट कर भाग जाए नहीं तो वो उसे भागने पर मजबूर कर देगा इरान अमेरिका को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है और ड्रोन पावरिंग रेंज और साथ में उससे होने वाले धमागी की ताकत दिखाकर इरान ने खाड़ी देशों में अमेरिका के हर मिलिटरी बेस को अपने टागट पर ले लिया है अमारिका और इरान की बीच में तनाव लंबे वक्त से है कई अर्सू से है लेकिन यहाँ पर यह समझना बेहत जरूरी है कि आखिर इरान सीधे सीधे तोड़ पर अमारिका कुछ नौती क्यों नहीं देता दरसल कुवेट में अमारिका के 10 सेने अड़े हैं सबसे पहले इसमें आता है कुवेट में 13,000 सेने तैनाथ है आमारिका के और यहाँ पर देखिये सैनेको की आबादी कितनी है 13,000 जो कि अमारिकी सैनेक और बहरीन में अमारिका ने 12,000 अड़े बनाय हुए है और यहां सेनिकू की संख्या है वो 3700 के करीब है और इसी वज़े से यहांपर कई फॉजी अमारिका के तैनाथ है वही सॉदी अरब की और आगे बढ़ते हैं और अमारिका के 10 military base यहांपर है सॉदी अरब में और यहांपर सेनिकू की अगर संख्या की बात की जाए पांच जार सैनिक तेनाथ हैं और कतर में अमारिका का सबसे बड़ा मिलिटरी बेस है और यहां पर 13,000 अमेरिकी सैनिक रखे गए हैं यह वो देश हैं जहां से इरान बहुत जादा करीब है और यहां अमारिकी सैना का होना उसके लिए खत्रा बन जाता है यही वज़ा है कि एरान अब अमेरिका को इस इलाके में परदाश नहीं करना चाहता है क्योंकि उससे लगता है कि अमेरिका इन्ही अड़्ों से उस पर नज़र रखता है और यहीं से वो कभी भी एरान के न्यूक्लियर अड़्ों पर हमला कर सकता है ऐसा इसलिए क्योंकि खाड़ी देशों में अमेरिका की जितने भी अड़े हैं वहाँ उसके बहुत ही खतरना खत्या तैनाथ रहते हैं यहां अमेरिका का F-16 भी है, F-15 भी है, F-18 भी तैनाथ है और मौके मौके पर F-22 और F-35 जैसे स्टेल्थ फाइटर भी अमेरिका यहां तैनाथ करता रहता है इसमें एरान के लिए सबसे बड़ा खत्रा है कतर का अलुदैद एर बेस जो पूरे पश्रिमेशिया में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी बेस है यहां अमेरिका के अलावा ब्रिटन की रॉयल एर फोर्स भी तैनाथ है दोनों देशों के यहां करीब डिर्सो फाइटर जेट और बाकी विमान और ड्रोन तैनाथ रहते हैं यहीं से अमेरिका पूरे पश्रिमेशिया पर नज़र रखता है इरान ने अब अमेरिका को खुल लम खुला वार्निंग देनी शुरू कर दी है और इस बार अमेरिका इरान की धंकियों को हलके में नहीं ले सकता अमेरिका के डिस्ट्रॉयर के ऊपर अपना अटैक ड्रोन मंदरा कर इरान ने एक तरह से बाइडन को युद्ध का नोटिस दे दिया है